हाई दोस्तों, कल का सु समचार इशु प्रत्वी पर साब दोगो बठा रहा है कि इशु ने बोला, इश्वर प्रत्वी पर इतना प्यार किया कि उसने उसके लिए अपने एक लवथे पुत्र को आरपित कर दिया कि दर फूस पर उसता एक लवथे पुत्र को आरपित कर दिया जिसे जो उसमें विश्वास करता है जो जो उसका सर्वनाश ना हो इसलिए मतलब इश्वर उसका पुत्र प्रत्वी के बेचा क्यूं बेचा मतलब क्यूं बेचा सब आत्मी को प्रत्वी पर सब आत्मी को मदद कर लिए बेचा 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 सो लेकिन हमारे हम को एक एक खाम है एक खाम है पुत्र में हैं विश्वास करना होगा विश्वास करना होगा विश्वास करना चाहिए लेकिन जो उसमें नहीं विश्वास करता है उन लोग इश्वर इश्वर पानिश्मन दे रहा है पानिश्मन दे देगा पानिश्मन दे देगा लेकिन हमको इश्वर इश्वर का नाम फर इश्वास करना चाहिए शो दोसों इश्व इश्व में प्यार भाईयों और पहन्नूं शो में हिंदी में बाग करना कोशिश कर रहा हूँ लेकिन मेरा वीडियो मेरा वीडियो एक प्राक्टिस है मतलब हिंदी में बाग करने के लिए कैसे बाग करने के लिए कुणसा कुणसा वाक्यम कुणसा साथ उब्यों करने के लिए हर रोज कोशिश करता हूँ में बैबल पड़ रहा हूँ, यह वीडियो ए वीडियो बना रहा हूँ यूटीब में पोस्ट करने के लिए बना रहा हूँ सो लेकिन सो कालकस्ट समचार में मैंने पखले पथाया पथाया कि इस वर प्रत्वी पर उसका एक लवते पत्र बेच आर्पित कर दिया कुरूस पर अर्पित कर दिया सो हमारे लिए जो जो उसने जो उसमे जो उसमे विश्वास करता है वो जीवन जीवन इश्वर उन लोगों जीवन दे ओगे जीवन दे ओगे दे एगा जीवन दे एगा जीवन दे ओगा सो हमारे पास एक खाम है इश्वर का पुत्रा पर विश्वास करो हर रोज विश्वास करो कुछिस करो दे शुक्रिया शुक्रिया